आज के हमारे प्रोग्राम में तश्रीफ ला रहे हैं अफ्रिक की शायर पौनेलिया जी पौनेलिया जी का तालियों के स्वाथ स्वागत किया जाए अब हम स्वागत करना चाहते हैं हमारे दूसरे मशूर शायर जो पाकिस्तान से आये हैं महम्मद किकबाल जी इनका भी जोरदार तालिगे साथ स्वागत किया जाए और अंत में हमारे मशूर शायर जो की दिल्ली से आये हैं मामन खान मामल इनका भी इस्तिकबाल किया जाए तालियों के साथ शुक्रिया जानोर जी शुक्रिया तो समय हो गया है हमारे मशूर शायर पौन एलिया जी के साथ बातचीत करने का उनको अमंत्रित करने का हमारा प्रोग्राम हम शुरू करते हैं स्वागत किया जाए पौन एलिया जी का पौन एलिया जी शुक्रिया मशूर भाई शुक्रिया किकवाल जी मामन जी अपनी ताजा ताजा गजल आपकी पेशे खिदमत है गोर फरमाईए इर्षाद में तु गोबर बटोडन किदर से आती है क्या बात है तू गोबर बिटोडन किदर से आती है और बिटोड़ा कहा है तेरा तू गोबर बिटोड कर कहा है क्या बात है अगला शेर सुनिए इर्शाद मिया तू पहलू में है मेरे तू पहलू में है मेरे फिर तेरी खुश्बू क्या बात है, बहुत बढ़ी है, तू पहलू में है मेरे फिर तेरी खुश्बू, बासी होकर कहां से आधा है, बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, अगला शेर सुनिये, इर्षाद, और फरमाईए, तेरी रहडी से लगकर चलने का खुआब है, मामन जी, तू थेपड़ी पाथने पैदल क्यूं जात रहते है, बहुत बढ़ी है, अगला से सुनिये, बारिष जब आती है, तू मुझे दुख भी होता है, बारिष जब आती है तो मुझे दुख भी होता है तेरी सब थेपड़ी भीग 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 जा क्या बात है मकतापेश है गजल इर्शाद मिया ग़र फरमाईए कि वक्त गुजरा नहीं अभी वक्त गुजरा नहीं अभी, गर वक्त गुजरे तो, तेरी तरफ की सारी कुरडिया बरसे भर बाद है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जी ओ, वावा पॉनेलिया सहाब क्या कहने बहुत खूब गजल बहुत खूब गजल अब हमारे दूसरे शायर जो की पाकिस्तान से आए है मुहम्मद किकबाल जी का एक बार स्वागत किया जाए काल्म के साथ मुहम्मद किकबाल जी आईए खुदी को कर बुलंद इतना के खुदा खुद पूछे क्या बात है खुदी को कर बुलंद इतना की खुदा खुद पूछे, के चट तो आया है इतनी उपर छोरी चौदी उत्रेगा कुक्र, शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया पोने लिए दिए, तौर्द करता हूँ, गौर फरमाई, इर्शाद, इर्शाद, के अजाज है किसी का या गर्दी से जमाना, के अजाज है किसी का या गर्दी से जमाना, मना है बंगाल की रेलियों में भीड का आना, मार डालोगे हमको तुम सुना सुना के नजम उ गजल, वाव, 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 अब एक सेर्ट आपकी पेज़े खिदमत है, मामद खान ची जुनिए, कि तारिख आसियां से मैंने ये राज जान लिया है, पत्थर के आदमी के हख में है लोहे का आसियान, वाह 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 जियो किक्बाल साहब जियो आपके लिए एक सिर इर्शाद इर्शाद कि ये खुदाई खुदाई करके मार नरुके दगावाजी के अहाँ ये खुदाई खुदाई करके ये खुदाई खुदाई करके मार नरुके दगावाजी के बहुत चुबता है तेरा अल्ला अल्ला करके मैं खाने जाना वाँ ये खुदाई खुदाई करके मार नरुके दगावाजी के बहुत सुबता है तेरा लहा करके मैं खाने ना आणा यहाँ बात है अब एक सेर भुड़य करें highlights है इर्शाद के शायद अब किसी हरम में गाफिल होकर खुदाई से किसी हरम में आखिल होकर खुदाई से शराब पे लर रहे है तीनों पंड़त पादरी और मुलाना बहुत खूद, बहुत खूद, इकबाल सहाब, इर्शाद, इर्शाद, कि राजे जमाने से है वे खबर मोहमद की इकबाल, क्या बात है, क्या बात है, राजे जमाने से है बेखबर मुहम्मद किकबाल, क्या बात है, वाँ, क्या बात है, क्या बात है, वाँ, क्या बात है, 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 क्या वावा, क्या कहने मुहम्मद इकबाल सहाब समाही बान दिया, अब हमारी अगली हस्ती, मामन खान मामन, उनका भी स्वागत किया जाए, जोरदार सालिय के स्वाइब, शुखरिया जनाब गानवर दि, शुखरिया जि, बहुत अच्छी गजल आपकी, पोनेलिया जी, बहुत गोर फर्माइएगा, कि अपने सब यार काम कर रहे हैं, और हम है कि जाम भर रहे हैं, क्या बात, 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 क्या बा दुकान डक्तरी की ग्यात भोत हो जें कि पर्चीद र पर्ची मासुकों को निफ्रायम कर रहे हैं क्या बात है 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 क्य जब से चड़ाया है माममद दिल पर गोरिला काए, आत्व सतित तुद्धार्द है तो भी तोड़े का इंतजाम कर रहे हैं वाँ बहुत तो तीनों महान शायर अपनी अपनी गजल के साथ पेश हुए वाव बहुत मज़ाया तो हमारे इस मुशायरे का अंत यहीं होता है अगले मुशायरे के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, कॉमेंट करें भन्यवाद, जैबाबाद